इस्टूडेंट्स वी विल डिसकस अबाउट दा इंपोर्टेंट न्यूज फर्स्ट न्यूज इस रिकार्डिंग दा लद्दाक के परस्पेक्टिव से हैं इस्टूडेंट्स लद्दाक के जो एक्टिविस्ट ने उनके दुआरा continuous प्रोटेस्ट किया गया था आप देखी कि प्रिजेंट समय में ministry of home affairs के दुआरा उनके साथ जो discussion है उसको allow किया गया है कि उनके साथ उनकी जो demands है उसके regarding में जो discussion है उसको carry forward किया जाएगा इस्टूडेंट्स अगर हम लद्दाक के जो एक्टिविस्ट है उनके demand के perspective से discuss करें तो first उनका demand यही है कि 2019 के समय जब लद्दाक को यहाँ पे bifurcate किया गया जम्मू एंड कस्मीर से तो उसको union territory का जो status है वो दिया गया था union territory के status को यहाँ से remove करते हुए उनको जो statehood है उसको grant किया जाए तो students जो first demand है आपको statehood की regarding में देखने के लिए मिलता है second demand आप देखी कि यहाँ पे six schedule के परस्पेक्टिव से है कि six schedule के अंदर उनको add किया जाए जिस six schedule के अंदर present समय में आपको आसाम, Megalia, तिरपराइन, मिजोरम देखने के लिए मिलते हैं आसाम, Megalia, तिरपराइन, मिजोरम, four states आपको present समय के अंदर देखने के लिए मिलते हैं तो आप देखी कि six schedule के अंदर add करने का भी demand है जो local person से उनको employment का जो opportunity है वो यहाँ पे grant किया जाए government के दुआरा तो student जो local person से उनको employment के regarding में जो opportunity है वो यहाँ पे grant किया जाए government के दुआरा आप देखी कि काफी बार आप article 16 जो employment है public employment के अंदर reservation का concept जो कि आपको article 16 के अंदर देखने के लिए मिलता है तो उसके regarding में भी काफी बार जो state governments है states के वहाँ पे जब elections हुआ करते हैं तो political parties के दुआरा अपने manifesto के अंदर रखा जाता है कि उनके state के अंदर जो MNCs है वहाँ पे आप देखी कि जो local persons को जो यहाँ पे reservation है वो grant किया जाएगा और उसके regarding में जो low framing है वो भी आपको देखने के लिए मिलता है जो political party अगर power के अंदर में आते हैं तो students आपको यहाँ पे एक जानकारी यह होना चाहिए कि employment के अंदर reservation का जो concept है इसके regarding में जो यहाँ पे residence का जो exception है article 16 का उसका जो low making power है कि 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 state के अंदर जो local residence है उनको यह power दिया जाएगा वो basically आप देखी कि parliament के पास में है हमारे fundamental rights के regarding में जो भी यहाँ पे changes को carry करना है वो complete power parliament के पास है next अगर हम discuss करें demand के perspective से तो आप देखी कि demand यही है कि parliament के अंदर में जो लोकसबा का जो seats है उनको यहाँ पे increase किया जाए लद्दाक के अरिया के अंदर में ले है और कारगिल का जो area है उसको अलग से यहाँ पे लोकसबा का जो constituency है उसके रूप से declare किया जाए पर आप देखी कि लोकसबा का जो seats है वो decide किया जाता है delimitation commission के दुआरा students इसके लावा राज्यसभा के अंदर representation है उसका भी demand किया गया है आप देखी कि राज्यसभा के बारे में जब भी हम discuss करते हैं तो आपको यहाँ पे article 4 के बारे में पता होना चाहिए जो process है यहाँ पे statehood and union territory के status के बारे में जो आपको आपको article 80 के अंदर में देखने के लिए मिलता है तो यह कुछ demands हैं जिनके उपर discuss किया जाएगा यहाँ पे ministry of home affairs के दुआरा students यहाँ पे जो demand किया गया है लोकसभा का जो seat के बारे में लिहे और कारगिल का जो seat से उनको यहाँ पे separate किया जाए अलग से जो लोकसभा seat से उनको यहाँ पे declare किया जाए तो आप देखी कि इसके regarding में एक fact है उसको अगर हम यहाँ पे discuss करें तो हमारे country के अंदर जब भी हम geographical area के perspective से discuss करते हैं तो आप देखी कि लद्दाक का यह जो लोकसभा seat है आपको one of the largest की first number पे सबसे ज़यदा largest area यह cover करता है क्योंकि आप देखी कि हमारे यहाँ पे जो लो लोकसभा constituency के बारे में discuss करें तो आपको देहली के अंदर जो चांदनी चोग का area है देहली के अंदर जो चांदनी चोग constituency है आप देखी कि जो चांदनी चोग constituency है वो आपको one of the smallest देखने के लिए मिलता है around 7 km का जो area यह radius के अंदर में उतना population का जो density है वहाँ पे जो cover करता है आप देखी कि लद्दाग के अंदर में आपको काफी बड़ा यह constituent से देखने के लिए मिलेगा more than 200 के 200 km से भी ज्यादा का जो distance है उसको यह cover करता है next अगर हम बात करें students इंडिया और चाइना के perspective से हैं आप देखी कि जो LEC है line of actual control का जो area है जहां पे जो भी disputes से जो भी यहां पे tensions थे उनको discussion phase के अंदर वो पहुंचा है कुछ areas के regarding में जो deal है वो भी आपको देखने के लिए मिलता है तो students आप देखी कि इसी मंत के अंदर BRICS का जो meeting है वो carry out किया जाएगा BRICS का meeting है उसको attend किया जाएगा हमारे जो Prime Minister Sir है उनके दूरा China के जो political leader है उनके दूर अब इसको attend किया जाएगा तो हो सकता है कि meeting से पहले ही जो हमारे differences है कुछ areas के regarding में पैट्रोलिंग के perspective से उन सभी differences को यहां पर resolve किया जाए 2020 के समय जो गलवान वेली का जो conflict हुआ जिसके बाद में जो differences है वो increase हुए है और continuous आप देखे कि वहां पर जो dialogue process है जो discussion process है उसके through intentions को resolve करने का courses किया गया है इस्टूडेंट्स इंडिया और चाइना के perspective से यहां पर हम border area के फिरस्पेक्टिव से discuss करेंगे तो इस्टूडेंट्स अगर हम discuss करें इंडिया और चाइना का जो border area है total border area के perspective से discuss करें तो इंडिया और चाइना का border area आपको 3488 km का देखने के सेक्टर वाइज यहां पर डिवाइड किया गया है जो वेस्टन सेक्टर का जो एरिया है वेस्टन सेक्टर जो लद्दाक के साथ अपना एरिया सेर करता है आप देखें कि यह जो एरिया है आपको 2000 किलोमेटर का जो डिस्टेंस हो इसी के थू आपको देखने के लिए मिलेग अकसाई चीन का जो एरिया है उसके रिकार्डिंग में जो अकसाई चीन का जो एरिया है उसके रिकार्डिंग में प्रोपर डिमार्केशन है उसको नहीं करिया उट किया गया था आप देखी कि ये जो एरिया है western sector का जो हमारे जम्मु इंड कस्मी ये लदाक के एरिया से जो जिंजियंग सींजियंग प्रोविंस का एरिया है वहां तक एरिया को सेयर करता है यहाँ पे आपको दो लाइन से वो देखने के लिए मिलती है दो बोर्डर लाइन सुआ करती है जिसमें एक जोनसन लाइन है जो इंडिया के दोरा उसको रिकोगनाईज किया जाता है जोनसन लाइन है इसके लावा इस्टूडेंट्स आपको यहाँ पे मैक डोनाल्ड लाइन है वो भी देखने के लिए मिलता है मैक डोनाल्ड लाइन है तो आप देखे कि जो बोर्डर उसको बताया गया है कि जो अक्साइड चीन का जो एरिया है वो चाइना के अंडर में है तो इंडिया के दुआला जॉनसन लाइन को यहां पर रिकोगनाइज किया जाता है तो ब्रिटीस का जो फेलियर है वो इंडिया को आप देखी कि उसके रिगार्डिंग में जो यहां प आपको हीमाचल प्रदेश है जो हमारा उत्राखंड का एरिया है तिबेद के साथ अपना एरिया है वो सेर करता है ठाट अगर हम बात करें स्टुडेंट्स इस्टेन सेक्टर के परस्पेक्टिफ से है आप देखें कि इस्टन सेक्टर की रिकार्डिंग में इहां पर डिसकस क गिया गया Eastern sector का जो बोर्डर एरिया है 1140 किलोमेटर का है आप देखी कि जो तैलू जो जो जंग्संद है तैलू जो ट्राइ जंग्सद है जो इंडिया तिबेड और म्यानमार के साथ में एरिया सेयर किया जाता है वहां तक इसका extension है इस्ट्रेंट सिसी इस्टन सेक्टर के बोर्डर एरिया के अंदर में मैक मोहन लाइन है वो आपको देखने के लिए मिलेगा सिमला कन्वेंशन 1914, सिमला कन्वेंशन 1914, 1914 का जो सिमला कन्वेंशन है उसके बाद में मैक मोहन लाइन है उसको इस्टेबलिस किया गया था चाइना के दुवरा continuous MacMahon line है उसके against में रेजिस्ट किया जाता है आप देखे कि चाइना के दुवरा कहा गया कि MacMahon line है उसको sign किया गया है तिबेत के दुवरा तिबेत को यहाँ पर authority है वो नहीं है तो इस तरीके से चाइना के दुवरा इसको eastern sector का जो demarkation है उसको भी border areas के बारे में हमने discuss किया अब जो conflict का area है दोलत बेग वोल्डी है देपसांग plane का area है होट इस्प्रिंग है तो वो सब आप देखे कि locations को हमने काफी बार discuss किया है उन locations को एक बार आप जरूर से practice करना कहां पे वो situated है नेक्स्ट अगर हम बात करें students इंडिया और चाइना के perspective से कि और कौन-कौन से ऐसे area है जहां पे इंडिया और चाइना के जो differences है वो आपको देखने के लिए मिलते हैं तो first तो आप देखी कि border area के बारे में हमने discuss किया border area का difference है proper demarcation नहीं है geographical terrain काफी ज़्यदा difficult है इसके लावे students आपको यहाँ पे दलाई-लामबा और तिबेद द regarding में इस्टैपल वीजाज है जो शो की यहाँ पे issue किये जाते हैं उसके perspective से है इस ट्रिंग और पर्ल का एक concept है कि यहाँ पे चाइना के दुवारा इंडिया को encircle करने का कोसिस किया गया है जो नाइबर कंट्रीज हैं सभी के वहाँ पे जो port सा उनको develop किया गया है जिसके इस्टूडेंट्स आपको हमबनत होता पोर्ट हैं ग्वादर पोर्ट हैं चिटगाउं का जो एरिया है काफी सारे जो पोर्ट्स हैं वो देखने के लिए मिलेंगे हमारे नाइबर कंट्रीज के वहाँ पे इस्ट्रिंग और पर्ल के लावा स्टूडेंट्स रीवर बाटर का बी डिस्प्यूट है ब्रह्म पुतरा का जो वाटर सेरिंग है उसके रगाइटिंग में भी डिस्प्यूट है चाइना पाकिस्तान एकोनमिक कोरिडॉर जिसको इंडिया के दुवरा हमेशा से अंपोज किया जता है क्योंकि वो जो कस्मीर का जो एरिया जगा के लिए मिलेगा चाइना के दुवारा मोर्ट जो एक्सपोर्ट है वो इंडिया के अंदर किया जाता है इंडिया के दुवारा आपको काफी कम export देखने के लिए मिलता है तो trade का जो imbalance वो भी यहाँ पर एक main issue है इंडिया और चाइना के साथ में नेक्स्ट अगर हम बात करें student CGI sir के द्वारा एक statement है वो दिया गया है case के ही regarding में कि जो हमारे minority institutions हैं उनके द्वारा जो secularism का जो concept उसको ये breach है वो नहीं करते हैं तो student secularism का जो concept है वो यहाँ पर हमारे minority institutions के द्वारा नहीं breach किया जाता है मदर्सा जो मदर्सा का एक act है आप देखे कि तूठ हम जो मदर्सा institutions है उनके education के regarding में 2004 का उतरब्रदेश government का वो एक्ट है students उसको इलावाद high court के द्वारा एश्टक डाउन किया गया कि secularism का जो concept है उसको violate करता है आप देखे कि हमारे constitution के अंदर में secularism आपको basically सर्व धर्व संभाव का जो secularism है वो देखने के लिए मिलता है कि सभी religions को यहाँ पर सेम वे के अंदर treat करना है इस्टेट के दुवारा नेक्स्ट आप देखे कि जो secularism के रिगार्डिंग में या अगर हम बात करें जो हमारे religious concepts है उसके रिगार्डिंग में जो प्रोविजेंस आपको article 25 से लेकर 28 के अंदर देखने के लिए मिलते हैं 28 के ही यहाँ पर challenge किया गया कि 28 के अंदर state का जो funding है article 28 के अंदर में state का जो funding है उसके बारे में mention है आप देखे कि जो religious institution है जो minority के institutions उनको state के दुवारा funding दिया जाता है फिर भी उनके दुवारा religious teachings ना carry out किया जाए इस्टूरेंट्स आपको only religious teaching नहीं और भी आप देखी कि scientific temper का जो teaching है वो भी आपको देखने के लिए मिलता है उसको challenge करते हुए article 30 का यहाँ पर court किया गया है petition के petitioner के दुवारा कि article 30 के अंदर आप देखी कि students बताया गया है कि जो institutions है उनको यहाँ पर only religious education है वो ही नहीं प्रवाइड करना है इसके लावा scientific है literature का जो education है सभी तरीके का जो children के overall development के regarding में important है तो students उसी के बारे में discussion किया गया है कि जो minority institutions के जो law making power है जो law उनके regarding में बनाए गए हैं उनके दुवारा सभी जो religions उनको equal treat करने का जो secularism का जो concept उसको breach नहीं करता है यह पर हमारे cgi sir के दुवारा court किया गया उस petition के discussion के दोरान में next अगर हम बात करें student dana नाम का जो cyclone है वो approach करेगा हमारे eastern coast को आप देखी कि जो cyclone का जो naming है वो किसके देखने के लिए मिलेगा जो ओडिसा का area है अंदर प्रदेश वहां पर इसका impact भी देखने के लिए मिलेगा हमारी जो agencies उनके दुवारा लोगों को rescue किया गया है उस area से related तो students अगर हम dana cyclone के बारे में discuss करें खतर के दुवारा इसका naming दिया गया जिसका meaning होता है beautiful या precious जो पर्ल है वो आपको Arabic के अंदर इसका meaning है वो देखने के लिए मिलता है तूठ हाउजेंट के समय आप देखी कि WMO हो है तूठ हाउजेंट के समय जो world metrological organization है इसके लाव है students आपको economic and social council है Asia Pacific का उनके दुवारा आप देखी कि यहाँ पे cyclones का जो naming है cyclones का जो naming है उसके regarding में कुछ countries है उनको यहाँ पे resonate किया गया था economic and social council Asia Pacific WMO उनके दुवारा 8 countries आप देखी कि उनका name यहाँ पे बताया गया कुन-कुन से है Bangladesh है, India है, Maldiv है, Myanmar है Bangladesh, India, Maldiv और Myanmar इसके लाव आप देखी कि ओमान, Pakistan, Sri Lanka और Thailand ओमान, Pakistan, Sri Lanka और Thailand इस तरीके से 8 countries है Next अगर हम बात करें, student 2018 के समय 5 other countries उनको भी यहाँ पे allow किया गया 5 जो other country है वो इरान है, कतर है, साउदी है, United Arab Emirat है और Yemen है तो students यह 5 other countries है जिनकों के add किया गया है, cyclone के naming के regarding में Asia Pacific का जो Arabic ocean के अंदर में Arabic जो C का एरिया है और बंगाल का एरिया है जहां से जो cyclone originate होते हैं, उनके naming के perspective से Southern India के जो states हैं, उनके दुआरा आप देखे कि continuous concerns को raise किया गया है कि कहीं उनके दुआरा जो population का जो planning है, जो family planning के laws है, उनको implement किया गया जिसके तुआ आप देखे कि Southern India के states के वहाँ पे जो population है वो आपको less देखने के लिए मिलता है तो कहीं delimitation के दुआरा उनको यहाँ पे less number of seats allocate किया जाए आने वाले समय के अंदर में जिससे कि आप देखे उनका जो representation है वो reduce of parliament के अंदर तो उसके regarding में concerns है यहाँ पे, काफी बार आपको finance commission का जो यहाँ पे जो devolution का जो concept है, उसके regarding में भी demand आपको Southern India के states का देखने के लिए मिलता है कि population को इतना जो weightage है, population को जो weightage है वो ना दिया जाए यहाँ पे आप देखे कि students population का weightage को reduce करने के बारे में कहा जाता है, finance commission के वहाँ पे भी जिससे कि आप देखी कुछ states जिनके दुआरा government का जो policy है, family planning है, उसको control किया गया, education के उपर ध्यान दिया गया तो उनको more benefit है, वो यहाँ पे receive हो students अगर हम बात करें delimitation के बारे में तो आप देखी कि हमारे parliament का जो article 82 है, उसके अंदर में delimitation के बारे में mention है article 82 के लाव students आपको state का जो legislative assembly है, उनकी regarding में article 170 देखने के लिए मिलता है, उसके seats के changing के regarding में अभी तक आप देखी कि 4 times जो delimitation commission है, वो existence के अंदर में आता है, फिर आपको 2000 के समय देखने के लिए मिलता है, जिसके 2002 के समय में जब आप देखी कि हमारे जो seats उनको बता दिया गया था कि 226 तक किसी भी तरीके का जो changes है, उसको नहीं carry out किया जाएगा, इस्टूटेंट्स हमारे constitution का जो article 330 है, आप देखी कि 332 है, जो schedule caste and schedule tribe का जो हमारी communities है, उनको reservation है, उनको कुछ यहाँ पे reserve seats वो भी grant करता है, article 330 and 332 जो articles है, अगर हम बात करें, delimitation commission का जो recommendations है, वो binding हुआ करती है, delimitation commission का जो recommendation है, वो आपको binding देखने के लिए मिलेगा, एक आप देखी कि Supreme Court के जो judge है, या retire judge है, वो इसके member हुआ करते है, इसके लावा election commission से, जो हमारा जो election commission of India है, उसकी एक election commissioner आपको देखने के लिए मिलेंगे, और state election commission की भी एक member है, three member body इस तरीके से हुआ करता है, delimitation commission, next अगर हम बात करें, students हमारा जो preamble है, उसके अंदर secularism का जो word है, आप देखी कि बाद में add किया गया था, हमारे preamble के अंदर में three words है, जिनको की बाद में add किया गया, वो कौन-कौन से word है, जिनको बाद में add किया गया था, constitution, amendment act के थूरू, या आप comment section के अंदर बताना, या आपका home work है यहाँ पे, तो student secularism के बारे में Supreme Court के दौरा कहा गया है, amendment act के थूरू, जो preamble के अंदर add किया गया है, वो आपको यहाँ पे बताना है, तो students, अगर हम बात करें, Supreme Court के दौरा जो petition file हुआ था, कि secularism बाद में add हुआ, उसको यहाँ पे remove किया जाए, तो आप देखी कि Supreme Court के दौरा observe किया गया है, उस petition के तो secularism भी उसी तरीके से preamble का हमारे constitution का core part है, students हम preamble के बारे में discuss करते हैं, preamble के बारे में जब भी हम read करते हैं, कुछ basic informations आपको पता होना चाहिए, एक तो आपको preamble याद होना चाहिए, we the people of India, havingly solemnly resolved to constitute India into sovereign, socialist, secular, democratic and republic and to ensure its citizens, क्या हमको ensure करना है, justice है, liberty है, और आप देख equality है, जो जो यहाँ पर ensure करना है, यह basic information आपको जरूर से पता होना चाहिए, याद होना चाहिए, आपको preamble, अब students अगर हम preamble के जो basic things हैं, उनके बारे में discuss करें, एक तो आप देखी, क्या बताता है, source of power के बारे में discuss करता है, preamble, source of power कोन है, वीदा people, हम भारत के जो लो चाहिए, democratic and republic होना चाहिए, हमें citizens को यहाँ पर क्या provide करना है, justice provide करना है, जो socio-economic, political background, political हार एक सेक्टर का होना चाहिए, liberty देना है कि उनका thought, belief, faith and worship का उनका यहाँ पर liberty हो, इसके लावा equality प्रवाइड करना है, equality उनके status के अंदर भी हो, opportunity के अंदर भी equality हो, और security को promote भी करन है, पर इसके लावा, students, जो fraternity है, जो बंदतुवा है, जो भाई चारा है, उसको भी ensure करना है, कि जिस्से की dignity, जो हमारे individual person का जो dignity है, उसको ensure किया जा सके, और इसके लावा, आप देखी कि, कारनेशन का जो unity and integrity है, उसको ensure किया जा सके, तो students, Indian citizens को जो provide करना है, उसके बारे म हमने देखा, Indian state का nature कैसा होना चीए, sovereign socially secular वैसा उसके बारे में read किया, और इसके लावा, आप देखी कि, हमने यहाँ पर read किया, source of power के बारे में, एक और provision है, हमारे preamble के अंदर में, हमारे constitution का adoption का जो date है, 26 November 1949 है, उसको भी बताया गया है, commencement का जो date है, 26 January 1950 है, due to the historical influence of porn सवरा जो 1930 के समय, Congress के दुआरा carry out किया गया था, हर एक district headquarter के वहाँ पर, next अगर हम discuss करें, जम्मु इंड कस्मीर के recording में है, जहाँ पर आप देखी कि, जो militants के दुआरा आप देखी कि, non-local persons जिनको target किया गया था, तो students, उसी आप देखी कि, case का जो investigation है, वो NIA के दुआरा start किया गया है, कि किस तरीके से यहाँ पर, militants के दुआरा attack किया गया, अभी तक present समय में, जो militant person से, उनको track, trace है, वो नहीं किया गया है, NIA के बारे में आपको जानकारी यह होना चाहिए कि, जो 2611 का जो incident है, Mumbai attack का जो incident है, उसी के बाद में, इस institution को create किया गया था, जिससे कि, all over India जो terrorist के, जो cases है, उनको investigate किया जा सके, नेक्स्ट अगर हम discuss करें, students, farmers के बारे में है, आप देखें कि, stable burning है, उसको बताया गया है, stable burning करते हुए, जो farmers है, उनको यहाँ पे, जो agencies हैं, जो authorities हैं, उनके दुवर आरेश्ट किया गया है, आप देखें, आरेश्ट किस act के regarding में किया गया है, air pollution का जो act है, air का जो prevention and control of pollution act है, उसके थुरू यहाँ पे, जो basically आप देखें कि, इनको आरेश्ट किया गया है, नेक्स्ट अगर हम बात करें, इस्ट्रूरेंट जब भी हम air pollution और water pollution के जो act से उनके बारे में discuss करते हैं, तो आपको एक जानकारी यह होना चाहिए, कि हमारा जो central pollution control board है, central pollution control board है, central pollution control board, तो आप देखें कि इसको जो setup किया गया था, central pollution control board को 1974 के समय setup किया गया था, और हमारे water का जो act है, water pollution का जो control करना है, वो act है, 1974 का, उसी के थूरू इसको initial phase में setup किया गया, फिर बाद में आप देखी कि air का जो act है, 1981 का, air pollution prevention and control का जो act है, 1981 का, उसके थूरू उसको भी इसके अंदर add किया गया, environment protection act है, 1986 के जो यहाँ पे guidelines है, उनको भी इसके दौरा implement किया जाता है अब आप देखी कि हरियाना का जो कैथल है, हरियाना का कैथल नाम की जो जगह है, northern part of हरियाना के अंदर आपके एरिया देख के लिए मिलता है, वहाँ पे आप देखी कि जो stable burning है, उसके regarding में इस तरीके से farmers उनको यहाँ पे arrest किया गया है, उनको इस तरीके से आप देखे कि चार्ज किया गया है, तो इस्टूरेंट जब भी हम कैथल के बारे में discuss करते हैं, तो आपको यहाँ पे medieval history का भी एक incident याद होना चीए, आप देखे कि हमारा जो देहली सल्तनत का एरिया है, देहली सल्तनत का एरिया है, 98-2006 के समय, after the death, मोहमद गोरी के death के बाद में, जो slave dynasty power के अंदर में आता है, उनके बाद में इलतुतमिस power के अंदर में आते हैं, और फिर आप देखी कि रजिया सुल्तान है, तो जो first lady ruler है, रजिया सुल्तान, उनका आप देखी कि जो death है, वो आपको यहाँ पे, कैथल के वहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, हरियाना के जो PC PCS का exam हुआ करता है, आप देखी कि उसके अंदर एक question पूछ लिया गया था, यह last year, आप देखी कुछ साल पहले एक question पूछा गया था, PCS के exam के अंदर में, कि रजिया सुल्तान का जो death है, वो कहाँ पे हुआ था, कैथल वो जगह है, जहाँ पे, अलतुनिया और उनका प्रोवर्सी है, चहल गामी जो top 40 जो persons हुआ करते थे, अगर आपको यह सब जो concepts नहीं पता है, चहल गामी है, अलतुनिया जो हमें डिसकस कर रहे हैं, तो आपको medieval history को read करने का जरूरत है, काफी ज़्यादा important, रजिया सुल्तान का time period अगर आपको नहीं पता है, तो भी वो आपको याद होना चीए, 1236 से लेकर 44 साल का वो रूल हुआ करता था, और क्यों चहल गामी की दौरा रेजिस्ट किया गया था, वो मेन का जो रूल है, उसको administration है, उसे ही, next अगर हम बात करें, students, manifesto, आप देखी कि महराश्टा के वहाँ पे election है, एक political party की दौरा, अपने manifesto क बारे में जब भी discussion हुआ करता है, तो आपको एक जानकारी होना चीए, election process के अंदर political parties के दौरा अपना policy या आने वाले समय में कैसे उनके दौरा rule को carry out किया जाएगा, उसके regarding में manifesto हुआ करता है, पर क्या manifesto का implementation यहाँ पे legal foundation है, कोई political party का, तो आप देखी कि legal foundation किसी भी तर इस तरीके से उनके दौरा work किया जाएगा अगर वो power के अंदर में आते हैं, नेक्स्ट अगर हम बात करें, इस्टूरेंट जम्मो एंड कस्मीर के वहाँ पे elections complete हुए थे, terrorist attack भी वहाँ पे हुआ है, और इसके लाव आप देखी कि जम्मो एंड कस्मीर के जो mlg है, जो elect हु इस्टूरेंट्स हमारा जो लोकसभा है, उसके अंदर pro time speaker कौन हुआ करते थे, कि भरतुरी जो महताब नाम के जो हमारे member of parliament है, उडिसा से जो belong करते हैं, तो भरतुरी जो महताब है, क्या उनको यहाँ पे जो pro time speaker का जो post है, वो दिया गया था, one of the senior most person है, उनको यहाँ पे governor के दूरा पॉइंट किया जाता है, इस्टेट के अंदर में, पर आप देखी कि parliament के regarding में आपको president के दूरा उनका appointment किया जाता है, parliament के regarding में आपको पता होना चाहिए, article 95 के बारे में जिसमें बताया गया है, कि जो president के दूरा कुछ convention के थूरू, जब तक यहाँ पे speaker का elections नहीं होता है, जब तक pro time speaker के दूरा, ओध process को complete किया जाएगा, speaker office के बारे में जब भी हम read करते हैं, speaker office के बारे में जब भी हम read करते हैं, तो article 94 के बारे में आपको यह जानकर यह होना चाहिए, कि speaker का जो post आप देखी कि vacant होता है, जब new log sabah power के अंदर में आती है, new log sabah जब power के अ elect होते हैं, oath process के उनकी दूरा carry out किया जाएगा, जब ही तक आप देखी कि speaker का election conduct होगा, speaker के election के बाद में speaker के दूरा जो proceedings सा उनको carry out किया जाता है, pro time speaker के regarding में किसी तरीकी का जो legal backing नहीं है, एक one kind of convention है, एक senior most person है, उनको यहाँ पे elect किया जाता है, pro time speaker oath process के regarding में, next अगर हम ब concept है, illegal way में किसी country के अंदर add करना, लोग क्यों जाते हैं किसी भी country के अंदर में, उनको opportunity लगता है, उनको लगता है कि livelihood को better कर पाएंगे, more opportunity, more money making भी आप देखी कि एक issue हुआ करता है, तो students यहाँ पर बताया गया है कि Canadian जो education का visa है, उसको use करते हुए लोग, US के अंदर illegal way से entry करने का जो कोशी सुनके दुआरा किया जाता है, आप देखी कि last year भी हमने एक news को discuss किया था, जो Central America का जो country है, निकरगुआ, निकरगुआ नाम का जो country है, आप देखी कि निकरगुआ नाम का एक country है, वहाँ का एक flight था, जिसके अंदर काफी सारे Indians थे, जिसको फिस suspect किया जो French authorities है, उनके दुआरा कि काफी सारे लोग एक ही flight के लिए क्यों जा रहे है, एक ही country से, पर आप देखी कि flight भी इंडिया से originate नहीं हुआ था, फ्लाइट का origination आपको दुबई से देखने के लिए मिलता है, तो students उसी suspect के basis पे उन लोगों को वापिस से इंडिया के अंद होगा, more यहाँ पे earn कर पाएंगे, बट एक movie आया था, recently SR के जो सारुखान है, उनका एक movie है, डंकी, उसके अंदर इस complete process के बारे में बताया गया है, कि उनको उस तरीके से भी आप देखी कि employment नहीं मिलता है, काफी सारे restrictions हुआ करते हैं, पर employment आप देखी कि जब भी जो यहा less education है, proper documents नहीं है, तो उनका जो आप देखी कि economy के जो exploitation आपको देखने के लिए मिलेगा, more work and less payment का जो concept है, next अगर हम बात करें students, निकारगुआ के बारे में हमने discuss किया, तो Central America के जो country जो उनको एक बार हम discuss करते हैं, students suppose कीजिए, यहाँ पे निकारगुआ है, यहाँ पे निक होंडोरस situated है, कौन सा country है, होंडोरस है, यहाँ पे अलसलवाडोर है, होंडोरस है, उसके बाद में students आपको देखने के लिए मिलेगा, ग्योटाव माला है, ग्योटाव माला नाम का जो country है, वो situated है, और उसके northern part के अंदर मेक्सिको है, तो इस तरीके से land route इनके दुआरा य यूएस के अंदर में, पर आप देखी कि यह बेसिकली land routes का जो discussion क्यों सामने आया है, कभी-कभी यहाँ पे security forces के दुआरा जब attack किया जाएगा, जब उनको वहाँ पे कुछ persons का casualty रहेगा या उनको arrest कर लिया जाता है, तो उस समय उनके दुआरा reveal किया जाता है, कि वो इस अकोर्ड है, जिसको sign किया गया था, पर हमारी government के दुआरा जो citizenship amendment act के अंदर में section 6A है, उसको add किया गया, section 6A कि 1966 से पहले जो persons असाम के अंदर enter कर चुके है, बंगलादेश से उनको citizenship यहाँ पे grant करता है, और 66 से लेकर आप देखी कि 25 March 1971 का वो समय है, 1971 यहाँ पे choose किया गय इसको carry out किया गया था, eastern Pakistan के वहाँ पे Pakistan का जो forces है, उनके दुआरा, क्योंकि आप देखी कि बंगलादेश जब पाकिस्तान का ही part हुआ करता था, eastern Pakistan उसको जाना करते हैं, और आप देखी कि first resistance आपको बंगलादेश के अंदर language basis पे देखने के लिए मिलेगा, कि उर्दू language ह उर्दू को आप देखी कि लगा दिया गया था, कि आपको जो उर्दू language है उसी को बोलना है, उसी को यूज करना है, तो first resistance आपको धीरे धीरे language basis पे, cultural basis पे इस तरीके से suppress करने का कोशिस किया गया था, उसके बाद में बंगलादेश लिबरेशन का moment आपको देखने के मिलेगा, तो आप देखी कि 1966 से पहले जो एंटर कर चुके हैं, उनको status है, बाद में उनकी regarding में कुछ concerns है, समय पे उनको foreign tribunals के थुरू appear भी होना होता है, पर आप देखी कि इसी process के regarding में section 6 से को challenge किया गया है, कोट के अधर में, हमारे कोट के दुआरा fraternity जो diversity है, उसको basic issue basis यहाँ पे मानते हुए, humitarian waste के अंदर में, इसको आप देखी कि uphold हो किया गया है, कोट के दुआरा, 4 ratio 1 के अंदर इसको uphold किया गया है, कोट के दुआरा, क्या आप देखी कि आप जिन persons को entry किया गया है, उनको अगर वापिस से deport किया जाएगा, तो काफी सारे जो यहाँ पे conflict तो increase होंगे, demographic, dividend, demographic आप देखी कि जिस तरीके से वहाँ पे change हुआ है, उसके regarding में इसको challenge किया गया था, next अगर हम बात करें, biodiversity के perspective से हैं, तो students, अगर हम biodiversity के perspective से discuss करें, तो 2022 के समय, biodiversity का एक meeting है, वो organize किया गया था, उस meeting के अंदर में आप देखी कि discuss यही किया गया था, कि हमे 2030 तक जो destruction है, जो हमरा land का जो degradation है, उसको reduce करना है, उसको हमें हाप यहाँ पे carry out करना है, but students, आप देखी कि 2024 के समय, जो CBD है, convention for biological diversity, उसका जो COP16 है, उसका meeting होगा, कोलंबिया के वहाँ पे एक जगह है, कैली नाम की जगह है, जहाँ पे इस meeting को carry out किया जाएगा, तो उसी meeting के अंदर discuss यही किया जाएगा, कि आप देखी कि जो targets यहाँ पे बताए गए थे, कि destruction को हमें reduce करना है, उसको अभी तक हमने achieve नहीं किया है, बायो डाइवर्सिटी जो framework है, coming and Montreal जो यहाँ पे बायो डाइवर्सिटी framework के नाम से इसको जाना करते हैं, coming and Montreal बायो डाइवर्सिटी framework है, पर आप देखी कि वहाँ पे adopt यह भी किया गया कि 30% जो land है, 30% जो c है, उसको 2030 तक 30 into 30 into 30, यह 3 बार 30 का जो concept है, आप देखी कि 30% land का degradation reduce करना है, 30% c का degradation reduce करना है 2030 तक, तो basically उसी के regarding में यहाँ पे meeting को 2060, COP16 का जो meeting है, कैली कोलंबिया के वहाँ पे, जिसको carry out किया that Montreal का जो biodiversity framework है, उसको कैसे किया जाए, नेशनल जो action plans हो क्या है, आप देखी कि निगोया इन कार्टेजी ना आपको earlier phase के अंदर में biodiversity के perspective से important जो conventions हो देखने के लिए मिलेंगे, next अगर हम बात करें students हमारा जो 75 year का जो journey है, उसका जो constitutional governance है, उसी के बारे में यहाँ पे discuss किया है, आप देखें कि students हमारा जो 26 November का जो day है, 26 November का जो day है, जो अभी हमने discuss किया, preamble का जो article है, उसके अंदर में, 26 November को आए जे constitutional day के रूप से भी हम celebrate करते हैं, 2024 का जो constitutional day है, वो आप देखी कि हमारे country का जो 75 years का जो journey है, उसको यह show करता है, तो यह 75 years का जो journey है, हमारा जो democracy है या constitution का every stakeholder है, उसको celebrate करने का जरूरत है, कैसे 75 years के इस journey के अंदर में, हमारे जो institutions हैं, उनकी दुआरा evolve किया गया, evolution of democratic institutions है, और आप देखी कि हमारे institutions and power का जो transition है, उसका जो respect है, वो किस तरीके से यहाँ पर important है, उन सभी areas को यहाँ पर celebrate करने का जरूरत है, उसके बारे में discuss किया गया, पर students यहाँ पर कुछ five core जो constitutional values हैं, उसको भी ध्यान देने के बारे में discuss किया गया है, पाँच ऐसा कौन सा constitutional values है, जिसको हमें ध्यान के अंदर रखना है, एक तो आप देखी कि हमारे जो democratic institutions हैं, हमारे जो democratic institutions हैं, उनको respect करना है, उनको protect करके रखना है, जिस तरीक से life expectancy हमारा 32 years हुआ करता था, independence के समय में, वो 70 years achieve हुआ है, तो आप देखी कि institutions का ही जो role है, वो आपको देखने के लिए मिलेगा, चाहिए वो democratic, जो judiciary के sector का institution हो, health sector का institution हो, तो हमारे democratic institutions, उनके ensure के बारे में discuss किया गया है, हमारे government का जो transaction है, government का जो transaction हुआ करता है, उसको वो आप देखी कि one of the important pillar है, हमारे लोगों का जो participation जो rate है, वो 60% हुआ करता था, election के अंदर में, बट आप देखी कि प्रिजेंट समय में 65 है, बट आप देखी कि number का जो population ratio है, वो भी increase हुआ है, population का जो numbers है, वो भी यहाँ पे increase हुए है, तो student second यहाँ पे discuss किया गया है, कि हमार जो smooth transaction of government है, कि जब भी कोई political party यहाँ पे election में defeat होता है, तो जो political party completely power के अंदर है, जिनके पास numbers है, तो उनको smooth transaction आपको देखने के लिए मिलेगा, जो आपको कभी कुछ state, कुछ countries के वहाँ पे conflict हुआ करता है, power का transaction के regarding में, तो small transaction one of the important pillar है, हमारे 75 years का constitutional governance या constitutional evolution का जो जरनी है उसके अंदर में, third students यहाँ पे जो rights है, जो freedom का जो rights है, जो यहाँ पे हर एक person को equal rights है, उनको ensure किया जाता है, court की दुआरा, court हमारे यहाँ पे एक important institution है, लोगों का भरुसा भी है institution के उपर में, पर आप देखे कि इसके दुआरा जो हर एक normal person का जो rights है, उसको ensure किया जाता है समय समय पे जो arbitrary, जो лож हैं, कुछ ऐसे лож हैं, जो आप देखे कि लोगों का जो rights है, उसको curtail करते हैं, उनको आप देखे कि null and void भी declare किया जाता है, court के दुआरा, fourth students हमारा जो federalism का जो concept, states and center का जो relation है, जो हमारा, आप देखे कि one of the important pillar है, हमारे country के अंदर governance के perspective से, democratic institutions के perspective से, त आप देखे कि यहाँ पर fourth pillar of democracy, जो media and civil society है, उसके रोल के बारे में discuss किया गया, तो student discuss यही किया गया है, कि यह हमारे five important pillar है, media है, civil society है, federalism है, courts के दुआरा जिस तरीके से right को ensure किया जाता है, smooth transition है, और आप देखे कि हमारे जो institutions हैं, तो इन सभी five pillars को important ध्यान देने का जरुर friends है या journey है, उसके regarding में important pillars है, जिसके बारे में discuss किया गया है, 75 years के evolution के ही regarding में, next अगर हम बात करें, students आप देखे कि हमारा जो land का जो restoration है, उसी के बारे में यहाँ पर discuss किया गया है, आप देखे कि जो natural restoration जो की basically एक target है, कि 30% जो land का area है, वो degrade हो चुका है, 30% जो जमीन का ज जो area है, वो degrade हो चुका है, natural जो restoration laws आपको देखने के लिए मिलते हैं, जिसके regarding में आप देखी कि natural restoration जो low है, वो European Union के दौरा निकाला गया है, तो students यहाँ पर target यह रखा गया है, कि European Union का जो इस सरीके से low है, जो एक model low के रूप से work करता है, कि कैसे यहाँ पर land है, उसको restore कर ना है, इस row के दौरा भी आप देखी कि उसका जो atlas है, इस row के दौरा एक अटलास निकाला गया, desertification and land degradation, इस row का एक atlas है, desertification and land degradation, तो students इस row के उस atlas के अंदर भी यही बताया गया है, कि हमारे यहाँ पर जो आप देखी कि जो land degrade हुआ है, 30% के आज सपास जो land degrade हुआ है, 99-97 point कुछ आप देखी कि जो यहाँ पे hectare जमीन है उसके degradation के बारे में बताया गया कुछ हमारे states जो यहाँ पे majorly contribute करते है degradation के अंदर में करनाटका है, गुजरात है, महराश्टरा है, राजस्तान है जहाँ पे more land का degradation हुआ है इस्ट्रेंट्स यहाँ पे discuss यही किया गया है कि हमें degradation को reduce करना है at least 20% land को restore किया जाए 2030 तक 2030 का वो समय है जब तक हमें 20% जो land है उसको restore करना है 20% land को restore करना है biodiversity के जो strategic partnership पे उसको carry out करना है उसके बारे में यहाँ पे discussion है इंडिया के कुछ initiative जैसे की green इंडिया mission है प्रदान मंतरी, किर्सी, सिचाई, योजना integrated आप देखी की inland जो यहाँ पे integrated water का जो यहाँ पे initiative आपको देखने के लिए मिलता है तो watershed जो one of the second largest आपको world का इंडिया के अंदर में programs है wetlands को restore किया जाए, target land है उसको restore किया जाए forestation के program जो एक paid मा के नाम जिस तरीके से initiative चलाए गए है तो forestation है उसको भी carry out किया जाए biodiversity आप देखी कि agriculture sector के अंदर इसको यह biodiversity है उसको ensure किया जाए और river का restoration इसके साथ साथ urban spare के अंदर भी urban के अंदर मियावाकी का जो concept है वहाँ पर भी आप देखी कि urban areas को भी यहाँ पर main ध्यान में रखते हुए land का जो restoration है, afforestation है उसको carry out करना यहाँ पर main responsibility है जिसे कि हम at least 20% जो land है उसको restore कर सके 2030 तक पर completely जो land का जो restoration है 2050 तक हम इसे achieve कर सके students महराष्टरा के वहाँ पर election है, महराष्टरा वनवगदा important आप देखी कि taxation की regarding में, revenue generation की regarding में वनवगदा एक important state है बत कुछ ऐसे areas हैं जहाँ पर इसको more ध्यान देने का ज़रुरत है जैसे कि health sector के अंदर spending को increase किया जाए, girls हैं जिरका education को ensure किया जाए पर आप देखी कि काफी बार आपने shadow fleets के बारे में read किया होगा, shadow fleet क्या हुआ करते हैं, कि यहाँ पर किसी भी country के against में जो sanction है तो जिन tankers के दौरा, ships के दौरा आप देखी कि जो sanction वाला जो country है, जैसे कि रसिया के उपर sanction है, present समय के अंदर में, तो जिन tanker and ships के दौरा, russian जो crude oil है, जिनको carry out किया जाता है, उनको हम shadow fleet के नाम से जाना करते हैं, इंडिया का भी आप देखी कि काफी सारा जो crude oil का जो trade है, वो आपको russia के साथ देखने के लिए मिलेगा, तो एक बार जब sanctions impose किये गए हैं, US के दौरा, तो उसके जो banking institutions, western sector के अंदर में, जो banking institutions हैं, उनका freeze आपको देखने के लिए मिलेगा, और भी काफी सारे restrictions हैं, बट यहाँ पर कैसे movement को ensure किया जाता है, तो पर dominate किया जाता है, बाद में आप देखी कि जापान का है, जापान चाइना का जो presence आपको देखने के लिए मिलेगा, फिर आप देखी कि रिपेर सेक्टर के अंदर भी चाइना है, जापान है, साथ कोरिया है, इसके लावा student shipping का जो regulation या marine insurance सेक्टर की बात करें, तो यूरो उसको change नहीं किया गया है, तो ये काफी कुछ ऐसे areas हैं जिसके थूरू जो tracking concept के थूरू ही, जो restrictions हैं, उनको ensure किया जाए, sanctions को यहाँ पर ensure किया जाता है, western power countries के दुआरा, हाई जो buildings हैं, वहाँ पर आप देखी कि emission आपको देखने के लिए मिलता है, तो उसी emission के बारे में हम हमारे urban areas के regarding में जो initiatives हैं, उसको यहाँ पर discuss किया गया, आप देखी कि जब भी हम discuss करते हैं, यहाँ पर आपको European Union का एक deal के बारे में पता होना चाहिए, कि 2050 तक जो यहाँ पर green deal, आपको news के अंदर हुआ करता है, green deal, आप से question पूछ लिया जाएगा, green deal, sometimes in the news, वो किसके regarding मे नेशनल action plan for climate change है, urban areas के regarding में, इसके लावा आप देखी का energy conservation building code आपको देखने के लिए मिलेगा, energy conservation, energy conservation building code है, bureau of energy efficiency है, bureau of energy efficiency है, उसके दोरा भी energy का जो हैं आप एक इस तरीके से carry out करना है, high performance building areas है, climate के जो goals उनको कैसे achieve करना है, green rating आपको एक agency है, integrated habitat assessment भी देखने के लिए मिल जिसको की हम ग्रीहा के नाम से जाना करते हैं, तो ग्रीहा नाम का एक body आपको देखने के लिए मिलता है, integrated जो assessment carry करना है, Indian green building code है, students Indian आप देखी कि green building code है, कि हमारे urban areas के अंदर में किस तरीके से जो green buildings हैं को ensure किया जाए, energy efficient जो buildings है, इसके लावा आप देखे कि 30% जो emission है, उ जो कि आपको high performance buildings के अंदर में देखने के लिए मिलता है, emission level उसको reduce करना है, student 21 October का जो day है, उसको देखी कि पुलिस जो camemoration day के रूप से celebrate किया जाता है, जो हमारे police personals हैं, जिनके दुआरा line of duty के regarding में जो life को sacrifice किया जाता है, तो उसी के regarding में जो new threats हैं, उसको हमारे जो minister of home affairs ह किया गया, कि drone के जो attacks है, artificial intelligence का जो miss use है, और security जो checking का जो concept है, उसको आप देखी कि challenge करता है, यह यहाँ पर present समय में, जो new threats हैं, उनके बारे में discuss किया गया है, हमारे security forces का जो contribution है, जो police forces या paramilitary forces का जो contribution है, उसको भी यहाँ पर recognize किया गया, student जो यहाँ पर British Broadcasting जो company है BBC, उसक regarding में जो आप देखी कि restrictions को challenge किया गया, court के अंदर में, court के अंदर January के समय है, जो IT Act के थूरू जो इसको यहाँ पर challenge किया गया है, article 19 का जो freedom of speech and expression के थूरू जो tweets उनको remove किया गया था, social media platform के उपर में, तो उन सभी के regarding में आप देखी कि January के अंदर इसका proceeding है, उसको carry out किया next अगर हम बात करें, students ANI and Wikipedia जो आप देखी कि उनका कुछ conflict था, defamation का charge के regarding में, जिसको यहाँ पर down किया गया है, take down किया गया है, Wikipedia के दौर उस article को, next आप देखी कि हमारा medical education के regarding में, need का exam conduct होता है, जिसके regarding में काफी सारे concerns इस साल rage किया गये थे, तो students need का exam conduct किया जाता है, NTA क के दौरा national testing agency, जिसको society registration act के थुरू create किया गया, पर आप देखी कि NTA के पास में proper जो workforce वो नहीं है, किस यहाँ पर companies को आप देखी कि उनके दौरा जो tender है, वो दिया जाता है, और उनका CTA coordinator हुआ करते हैं, तो proper workforce यहाँ पर बनाया जाए, government के fund के उपर यह depend है, हमारा जो higher education जो financing agency है, उसके उपर यह depend है, fund के regarding में NTA, तो आप देखी कि NIT के exam को कैसे carry out करना है, उसके regarding में जो committee constitute हुआ था, Radhakrishnan committee, जो हमारे ISRO के, ISRO से related जो person है, तो students Radhakrishnan committee को यहाँ पर time को extend किया गया है, को उनके दौरा और भी detail के इंदर इसको discuss किया जाए, कि कैसे हमें NEIT का ज आप देखी कि जो defense secretary है, उनके दौरा युकरेन के जो leader है, उनसे meeting किया गया है, कुछ financial support के बारे में discuss किया गया है, रसिया के वहाँ पे जो opposition के जो leader हुआ करते थे, जिनका की death हुआ था, आरक्टिक का जो jail है वहाँ पे, और allegations लगाया गया थे, कि उनको poison दिया गया है, तो UPI जो हमारा unified payment interference का जो concept है, UPI उसको यहाँ पे implement किया गया है, जो इंडिया मालदीव के तौरा discuss किया गया था, तो financial payment के regarding में, 2016 के समय जो टर्की का जो टर्की नाम का जो country है, जिसने अपना name change किया तुर्कई, तो आप देखिए कि टर्की के वहाँ पे एक, जो वहाँ overthrown का कोसिस किया गया था, जो government को remove करने का कोसिस किया गया था, तो उसके जो leader है, जो letter phase के अंदर में, आपको US के अंदर देखने के लिए मिलते हैं, उनका यहाँ पे death हुआ है, गुलान साइद इनका name है, तो आप देखिए कि उसी के बारे में discuss किया गया, next आप देखिए कि US के Island Countries है, Pacific Island Forum है, वहाँ पर भी अपनी voice को raise किया गया था, जिसको कि China के दौरा object किया गया था, वहाँ पर statement भी change करना हुआ था, Pacific Island के जो country जो उनके दौरा, अभी US के दौरा अपना जो यहाँ पर आप देखिए कि जो सिप्स हैं, जो Taiwan स्ट्रेट के थूरू लेके गया है, च जाओदियर इविया के वहाँ पर, एक ट्यूरीजम इवेंट के अंदर में, तो यह कुछ discussion है, जिसको की हमने यहाँ पर discuss किया, locations आप देखिए कि टर्की का location आपको पता होना चाहिए, कल भी हमने Odessa Port के बारे में discuss किया था, जो Ukraine का Odessa Port है, जिसके नियर भाई एरियाज के वहाँ पर आपको Maldowa का presence देखने के लिए मिलता है, जो लेंड लो कंट्री है, यूकरेन आप देखिए कि टर्की के दौरा ही ब्रोकर किया गया था, जो ब्लैक सी का ग्रेंडी ग्रेंस का जो डील है, जिसको टर्की के दौरा ब्रोकर किया गया था, रसिया के दौरा की नाम से भी जाना करते हैं, तो this is all the information related to the today's newspaper, आप इसको read कीजे, revise कीजे, जो भी information आपको मिला है, उसको note down कीजे, thank you students, thank you very much.